नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, पिंपल्स और झुर्रियों की छुट्टी चाहती हैं तो यूँ लगाएं लाल चंदन। दोस्तों, झुर्रियां स्किन को बूढ़ा और पिंपल्स त्वचा को भद्दा दिखाते हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए लड़कियां कई तरह के ब्यूटी ट्रीटमेंट का सहारा लेते हैं, जिसमें कुछ घरेलू होते हैं और कुछ महंगे ब्रांडेड प्रॉडक्ट्स। लेकिन इसके लिए आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इन प्रॉब्लम से आप छुटकारा लाल चंदन से भी पा सकते हैं। चलिए आपको बताते हैं कि आपको यह इस्तेमाल कैसे करना है। पिंपल्स के लिए जिन लोगों की स्किन बहुत ऑयली है उनके लिए लाल चंदन बहुत अच्छा है, क्योंकि चंदन में कूलिंग इफेक्ट होता है जो पिंपल्स की समस्या को कम करने में मदद करता है। आपको बस एक चम्मच लाल चंदन, आधा चम्मच हल्दी और ज़रूरत अनुसार पानी लेकर इन चीज़ों को मिक्स करना है और पेस्ट बनाकर अपने चेहरे पर लगाना है। आधे घंटे बाद जब यह सूख जाए तो इसे ताज़े पानी से धो लें। यह पैक आप हफ्ते में दो बार लगा सकती हैं, पिंपल्स की छुट्टी हो जाएगी। झुर्रियों के लिए झुर्रियां स्किन को बूढ़ा दिखाती हैं और कोई भी बूढ़ा दिखना नहीं चाहता। अगर आप चाहते हैं कि स्किन पर झुर्रियां ना पड़े तो तीन चम्मच लाल चंदन में दो चम्मच कैमोमाइल टी मिलाएं। इससे चेहरे पर लगाकर आधा घंटे के लिए छोड़ दें। जब चेहरे को पानी से अच्छी तरह धो लें, चेहरे पोंछ लें और फिर मॉइस्चराइज़र लगा लें। यह पैक आप हफ्ते में एक बार लगाएं, आपको फ़र्क दिखाई देने लगेगा। ड्राई स्किन वाले इस तरह करें लाल चंदन का इस्तेमाल। जिन लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा रूखी होती है वह लाल चंदन का इस्तेमाल स्पेशल पैक बनाकर कर सकती हैं। उन्हें दो चम्मच लाल चंदन में दो चम्मच शहद मिक्स करना है और चेहरे पर लगाना है। इसमें स्किन को नमी मिलेगी और ड्राइनेस से भी छुटकारा मिलेगा, मिलेगी ग्लोइंग स्किन। आप लाल चंदन में कच्चा दूध मिक्स करके चेहरे पर लगाएं, इससे आपकी स्किन बेदाग ग्लोइंग तो होगी, साथ ही बेबी सॉफ्ट भी हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको भी पिंपल्स और झुर्रियों की समस्या है तो आप भी लाल चंदन को इस्तेमाल करें, इससे आपको बहुत से फ़ायदे मिलेंगे। दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक व कमेंट करें और मेरी ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।